बच्चों नमस्कार। आज की जो अपनी क्लास है C programming प्रैक्टिकल्स, जिसके अंतर्गत अपन जो क्लास लेने जा रहे हैं BA BSc part second mathematics student के लिए है। तो उनके जो प्रैक्टिकल्स में है experiment number six. Experiment number six का जो टाइटल्स अपन देखें तो write a C program to read any positive integer number, है ना, and check whether it is prime और Composite Number. मतलब अपन को एक गिवन इंटीजर नंबर होगा और उसको ये टेस्टिंग करनी है कि वो Prime Number है या Composite Number है, तो इसकी चेकिंग करनी है। तो अपन को चेकिंग कैसे करें, है ना, Prime Number क्या होता है, Composite Number क्या होता है। तो सबसे पहले अपन को अगर Prime Number और Composite Number की डेफिनेशन आएगी, है ना, ये क्या होते हैं, कैसे चेक करेंगे, तो Prime Number को समझना होगा, Composite Number को समझना होगा। तो दोनों को अगर समझ में आ जाएगा अपन को तो फिर अपन कोडिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन देखें कि Prime Number क्या होता है। तो अपन ने नेचुरल नंबर पढ़ रखे हैं। नेचुरल नंबर आपका जीरो, वन, जीरो नहीं, one two three four five six, मतलब वन से शुरू होता हुआ रेगुलर काउंटिंग चलती है, वन वन से इंक्रीमेंट करता हुआ इनफाइनाइट तक चलेगा। तो उन्हीं नंबर में से कुछ सेलेक्टेड नंबर होंगे जिसमें है ना किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा, वन और इटसेल्फ को छोड़ दो। यानी कि कोई पूछे ना Prime Number क्या होता है, तो Prime Number को अपन सिंपल हिंदी में कह सकते हैं अभाज्य संख्याएँ। अभाज्य संख्या का मतलब होता है ऐसी संख्या जो किसी से भी भाज्य नहीं हो, मतलब ऐसी संख्या जिसमें किसी का भी भाग नहीं लगे। तो वन और इटसेल्फ को छोड़ दो, वन और इटसेल्फ को छोड़ के किसी भी संख्या का अगर डिवाइड नहीं होता है तो वो Prime Number कहलाता है। हिंदी में अभाज्य संख्या बोल देते हैं। तो अगर अपन Prime Number को हटा दें, जो फिर रिमेनिंग नंबर जो बच बचते हैं नेचुरल नंबर में से, तो वो आपका Composite Number होगा। तो Composite Number भाज्य संख्या होती है जिसके कोई फैक्टर होते हैं, तो जिसमें किसी एनी नंबर वन और इटसेल्फ के अलावा डिवाइड हो जाए तो वो Composite Number होगा। तो अपन को Prime Number की टेस्टिंग करना और Prime Number को छोड़ दो नेचुरल नंबर में से, तो वो Composite Number हो जाएगा। तो अब Prime Number को कैसे टेस्ट करें, है ना, कैसे बताओगे। अब फॉर एग्जांपल जैसे अपन कोई भी एक सीरीज ले लो, वन ले लिया, टू ले लिया, थ्री ले लिया, फोर ले लिया, फाइव ले लिया, सिक्स ले लिया, ऐसे करते करते मान लो मैंने फोर्टी थ्री ले लिया, है ना, फोर्टी थ्री के बाद में फोर्टी नाइन ले लिया, फिर फिफ्टी ले लिया।
ये एक सीरीज है नेचुरल नंबर। तो ये क्या आपके नेचुरल नंबर है। अब नेचुरल नंबर में अपन देखें तो ये वन से शुरू है, तो वन को छोड़ दो और इटसेल्फ को छोड़ दो, वन और इटसेल्फ को छोड़ दो। वन नंबर कंपोजिट में भी नहीं आता, नोट ए प्राइम। अपन वन, वन को ना Prime Number भी नहीं मानते, नॉट ए प्राइम और एंड कंपोजिट और कंपोजिट। वन है ना, ना तो Composite Number होता है और ना प्राइम होता है, तो वन को अपन हटा देंगे। और फिर अपने पास आया टू से लेके टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे करते करते अपन मान लो फिफ्टी तक लेके चलते हैं। अब मैं Prime Number को देखें तो टू Prime Number है ना, थ्री Prime Number, फाइव Prime Number, ऐसे सेवन Prime Number, ऐसे फो-, ऐसे करते करते अपन है ना फोर्टी थ्री Prime Number. तो ये जो नंबर है ये सब Prime Number कहलाएंगे, ये Prime Number कहलाएंगे, Prime Number. और इनको अगर अपन जो रिमेनिंग नंबर हुए Prime Number को अपन यहाँ से अगर हटा के देखें तो फिर वन है, है ना, वन को छोड़ो आप, है ना, मतलब वन को अपन कंपोजिट भी नहीं मानते, प्राइम भी नहीं मानते। तो जैसे आपका फोर है, सिक्स है, है ना, ऐसे करते हुए एट है, है ना, ऐसे करते करते अपन फोर्टी नाइन है, फिफ्टी है। तो ये कौन से नंबर कहलाएंगे? ये कहलाएंगे आपके Composite Number, Composite Number. अब Composite Number के क्या होता है, इनके फैक्टर हो सकते हैं। जैसे टू इसका एक फैक्टर हो गया है ना, इसका टू इंटू थ्री, तो थ्री भी इसका फैक्टर है, टू भी इसका फैक्टर है, जिसमें कोई भी ना एनी नंबर से डिवाइड हो जाए तो वो उसका फैक्टर हो जाता है। तो ये Composite Number है, ये भाज्य संख्या, और जिसमें किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं हो, वन को और इटसेल्फ को छोड़ दो, वो Prime Number. तो अब जैसे मैं तुमसे कहूँ फोर्टी थ्री ये Prime Number है, फोर्टी सेवन ये Prime Number है, फिफ्टी थ्री ये Prime Number है, है ना, वन जीरो वन ये भी Prime Number है। मैंने वन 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 कह दिया, ये not a Prime Number, not a Prime Number. अब तुम कहोगे ये आंसर मैं कैसे दे रहा हूँ, जैसे मैंने ट्वेंटी फाइव लिख दिया, तुम कहोगे नॉट ए Prime Number. तो एक कुछ रूल्स तो अपन को फॉलो करना ही पड़ेगा। अब जैसे तुम फोर्टी सेवन लेके चलोगे, फिर इसको बताओगे ये Composite Number है या Prime Number है, तो तुम इसका आंसर कहोगे Prime Number. ट्वेंटी फाइव लेके आऊँगा मैं नंबर को, तो तुम क्या बोलोगे, Composite Number. अब तुम ऐसे सोचो कि ये कैसे बोल रहा हूँ मैं, कोई माइंड में तुम्हारे कोई कैलकुलेशन चल के और तुम कुछ रिजल्ट्स तो बता रहे होंगे। तो अब अपन कैसे चेक करें Prime Number को, चेक कैसे करें Prime Number को? चेक करने का अगर रूल्स आ गया तो आप कोड, इसकी कोडिंग कर सकते हो। अब चेक करने का अपन एक रूल्स देखते हैं। ये तो अपन को क्लियर हो गया कि Prime Number क्या होता है। ये Prime Number है ना, एक नंबर हो गया which which divide any number except one और इटसेल्फ।
अरे विच इज मतलब which is not divide any number except one और इटसेल्फ, जो किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं हो, वन और इटसेल्फ को छोड़ दो, वो आपका Prime Number कहलाएगा। अब अपन है ना, अपन आगे देखते हैं कि Prime Number को कैसे टेस्ट करें, तो इसका क्या लॉजिक बन सकता है। अब Prime Number को कैसे चेक करें। अब फॉर एग्जांपल मैं मान लो एक 43 ले लेता हूँ कि ये कोई नंबर होगा मेरे पास, ये एनी नंबर कर दो, इंटीजर नंबर है। अब मैं कहूँगा इसको चेक करो। अब चेक कैसे करेंगे, तो चेकिंग जो रूल होगा कि अपन इसको कैसे चेक करें। अब एक रूल्स तो होगा कि डिवाइड करो, डिवाइड फ्रॉम है ना, वन को छोड़ दो, तो एक तो वन को अपन हटा देंगे और इट सेल्फ को हटा देंगे, तो इसको अपन है ना दोनों को हटा के एक्सेप्ट जो भी होगा वन और इट सेल्फ को छोड़ के except any number, except one और itself divide, no divide any number, वो आपका Prime होगा। तो अपन इसको छोड़ेंगे तो आपके किससे डिवाइड होगा, टू से लेके है ना, ये हो गया आपका फोर्टी थ्री, फोर्टी टू, इससे डिवाइड चेक करो। एक तो ये रूल होगा, और एक होगा कि इसमें मान लो कि संख्या ज़्यादा लार्ज हो जाती है तो अपने डिवाइड की स्टेप्स है ना इंक्रीज हो जाएगी। तो अपन क्या करें कि थोड़ा सा इसको रिड्यूस करो डिवाइड का। मान लो मैंने एक लाख से मतलब एक लाख तक का कोई फिगर दे दिया, अब तुम डिवाइड करोगे तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा डिवाइड करने में, और अपन है ना प्रॉपर वे में आंसर नहीं बता पाएंगे। तो अपन चाहेंगे इसका थोड़ा सा फास्ट लॉजिक कर दो, फिर डिवाइड करो इसको टू से लेके है ना इस नंबर का हाफ तक, फोर्टी थ्री जो भी है उसका उसका हाफ कर दो और इसका इंटीजर पार्ट ले लो आप, टेक इंटीजर पार्ट। जैसे फोर्टी थ्री है तो फोर्टी थ्री का मैं हाफ करूँगा तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, इंटीजर वाला जो पोर्शन लेके चलूँगा। तो अपना सेकंड रूल क्या कहेगा कि टू से लेके फोर्टी, ट्वेंटी वन तक डिवाइड कर ले, तो अपनी है ना पहले वाली जो स्टेप्स है उससे हाफ कैलकुलेशंस हो जाएगी। तो इसमें थोड़ी सी वो आपकी है ना एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, इसमें थोड़ा सा फास्ट लॉजिक हो गया कि अगर आपके एक लाख स्टेप्स है तो आधी स्टेप्स हो गई, वहाँ तक अपन डिवाइड चेक कर ले। और तुम कहोगे और भी फास्ट लॉजिक बता दो, तो तीसरी स्टेप्स होगी अपनी कि डिवाइड करने का जो रूल्स अपन फॉलो करें, टू से तो अपन शुरू करेंगे ही, टू से लेके उसका स्क्वायर रूट तक, स्क्वायर रूट जो भी नंबर आ रहा है और इसका take integer part, square root जो भी आएगा उसका इंटीजर पार्ट ले लो, टेक इंटीजर पार्ट। अब इसका स्क्वायर रूट जो होगा फोर्टी थ्री का सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा, तो इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा लगभग सिक्स ले हो जाएगा इसका। तो अपन है ना टू से लेके सिक्स तक की, सिक्स तक का डिवीजन चेक कर लें, है ना, टू से लेके सिक्स तक का, टू से लेके सिक्स तक का, तो इसमें ना आपकी स्टेप्स बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी और ये फास्ट लॉजिक हो जाएगा, ये वाला, ये फास्ट कैलकुलेशन हो जाएगी, फास्ट कैलकुलेशन।
तो अपन है ना इस वाले लॉजिक को अप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे। अब डिवाइड कैसे करोगे कि अपन को कैसे पता चलेगा कि जो भी नंबर अपने पास आ रहा है वो डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो डिवाइड करने का जो रूल्स होगा ना कि डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा, तो रिमाइंडर वैल्यू को चेक करेंगे, है ना। डिवाइड आपका जो भी अपन ये सीरीज बनाएंगे टू से लेके सिक्स तक, टू से डिवाइड करो, थ्री से डिवाइड करो, फोर से करो, फाइव से करो, सिक्स से करो, तो फिर अपन चेक करेंगे रिमाइंडर वैल्यू को। अगर रिमाइंडर वैल्यू जीरो आती है तो फिर अपन बोल देंगे कि कंप्लीट डिवाइड हो गया, वो Prime Number नहीं होगा। और रिमाइंडर वैल्यू अगर आपकी जीरो नहीं आती है तो डिवाइड नहीं होता। तो डिवाइड होता है या नहीं होता है तो रिमाइंडर को चेक करके डिवाइड, डिवाइड की कंडीशंस अपन यूज करेंगे। अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो इसका मतलब कम्प्लीटली डिवाइड हो गया। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो इसका मतलब सोचो कि डिवाइड नहीं हुआ। तो डिवाइड नहीं हुआ तो फिर आगे दूसरे नंबर अपन बोल देंगे पूरी, अगर अपने पास चेक हो जाएगी पूरी सीरीज, है ना, वन बाय वन नंबर आता जाएगा, डिवाइड करते जाएंगे, तो डिवाइड हुआ नहीं हुआ। अब ये कंप्यूटर को कैसे पता चलेगा कि जैसे मैंने टू से डिवाइड किया तो फोर्टी थ्री में टू से डिवाइड नहीं होगा। जैसे फोर्टी थ्री को लेके चलता हूँ, टू से डिवाइड करूँगा नहीं हुआ, टू से नहीं हुआ तो फिर मैं क्या करूँगा, इसको थ्री से डिवाइड करूँगा, नहीं हुआ। थ्री से डिवाइड करने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं फोर से डिवाइड करूँगा, नहीं हुआ। फोर, फिर फोर्टी थ्री को किससे डिवाइड करूँगा, फाइव से करूँगा, नहीं हुआ। फोर्टी थ्री को किससे डिवाइड करूँगा, सिक्स से करूँगा, नहीं हुआ, है ना। अब अपने पास ये सीरीज ख़त्म हो गई, लास्ट नंबर आ चुका, तो फिर अपन क्या करेंगे, इसका एंड कर देंगे। तो यहाँ पे डिवाइड नहीं हुआ, not divide, not divide any number, है ना, टू टू सिक्स तक, up to two to six तक कर दो आप, है ना। तो नहीं हुआ तो अपन को कैसे पता चलेगा हुआ है या नहीं हुआ। तो अपन है ना डिवाइड होने के लिए एक ऐसा वेरिएबल लेंगे, या तो आंसर ले लो, है ना, या एक कोई ऐसे फ्लैग टाइप का कोई इंडिकेशन ले लो। तो ये जिसमें जीरो और वन कुछ वैल्यू इंडिकेशन है अपन स्टोर करेंगे। तो जीरो का मतलब होता है नॉट डिवाइड मान लो, और अगर ये डिवाइड होता है तो उसको वन मान लो। इससे फिर अपन को इस इंडिकेशन से पता चलेगा कि डेटा डिवाइड हुआ है नहीं हुआ है ना, जो भी अपन अपनी सीरीज बन रही है। टू से स्टार्ट करेंगे डिवीजन का जो प्रोसेस है, तो टू के बाद में नहीं होता है तो थ्री पे जाएंगे। ऐसे कब तक जाएंगे डिवाइड करने की जो थ्योरी रहेगी वो रहेगी अपनी स्क्वायर रूट तक। तो अपन को ना एक ऐसा वेरिएबल रखना पड़ेगा कोड में जो ये डिसाइड करेगा कि डिवाइड हुआ या नहीं हुआ। तो अपन जीरो को नॉट डिवाइड वाला कंसेप्ट मानेंगे और वन को डिवाइड वाला कंसेप्ट मानेंगे अपन। तो अब अपन है ना इसका एक पूरा डेटाज के बारे में सोचें कि कितना इसका डेटा पार्ट अपन यूज करेंगे, है ना, वेरिएबल्स का क्या क्या रिक्वायर्ड वेरिएबल्स होंगे और फिर वेरिएबल्स में वैल्यू कैसे आएगी और इस लॉजिक को कैसे इम्प्लीमेंट करूं। तो मैं ये वाला है ना लॉजिक इम्प्लीमेंट करूँगा, ये वाला लॉजिक, ये वाला।
तो अपन अब इसको देखते हैं। अब अपन है ना रिक्वायर्ड वेरिएबल देखो कि Prime Number के लिए कौन कौन से वेरिएबल आएंगे, क्योंकि ये अपन को है ना डेटा पार्ट लेके काम करेंगे। तो रिक्वायर्ड वेरिएबल का डिक्लेरेशन देखो। तो रिक्वायर्ड वेरिएबल्स जो होगा, तो अपन से क्वेश्चंस कह रहा है। अब क्वेश्चंस को देखो कि read any positive integer number. तो अपन कोई भी है ना पॉजिटिव इंटीजर नंबर पढ़ेंगे, ये अपन से कह रहा है कि आप रीड करो। तो रीड करेंगे तो एक नंबर आएगा, तो एक नंबर को अपन है ना एन मान के चलेंगे कि जो भी नंबर लेंगे वो इनपुट का डेटा होगा एन, ये आपका इनपुट का डेटा होगा। इनपुट का मतलब इसको पढ़ेंगे, इसमें वैल्यू आएगी अपनी। फिर अपन क्या करेंगे, लॉजिक जब इसको अप्लाई करेंगे, लॉजिक को अप्लाई करेंगे तो अपन को है ना इसका स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। तो एक तो नंबर ले लिया अपन ने, फिर अपन है ना एक स्क्वायर रूट के लिए नंबर लेंगे कि अपन जैसे ही नंबर आएगा स्क्वायर रूट निकाल दो। तो एक एस ले लूँगा मैं, तो ये आपका प्रोसेस करेगा, स्क्वायर रूट प्रोसेस करेगा ये। फिर एक वेरिएबल तो ये हो गया, दूसरा वेरिएबल ये हो गया, और तीसरा क्या होगा, ये डिसाइड करेगा कि Prime Number होगा या नहीं होगा, है ना, या Composite Number होगा। तो उसके लिए अपन है ना एक वेरिएबल आंसर के लिए लेंगे अपन, आंसर है ना डिवाइड और नॉट डिवाइड, डिवाइड और नॉट। तो उसके लिए मैं है ना फ्लैग लूँगा, फ्लैग विच स्टोर्ड जीरो और वन वैल्यू। जीरो मीन्स डिवाइड और वन मीन्स नॉट डिवाइड, ऐसे मान लो, या जीरो को नॉट डिवाइड कर दो और वन को डिवाइड कर दो। और फिर अपन है ना डिवीजन कहाँ से शुरू करेंगे और कहाँ तक लेके चलेंगे। तो डिवीजन अपन शुरू करेंगे तो अपना एक वेरिएबल और लेंगे, तो आई जो अपन करेंगे ना ये करेंगे start from two, start from two two है ना, स्क्वायर रूट तक, एस तक आई को जो लेके चलेंगे। तो अपने पास है ना कितने वेरिएबल हो गए, तो अपने पास है ना रिक्वायर्ड वेरिएबल यहाँ पे चार वेरिएबल हो गए। तो पहला वेरिएबल एन होगा, एस होगा, एक फ्लैग होगा, एक आई होगा। तो ये चार वेरिएबल्स को लेके अपन पूरा काम करेंगे। तो अपन है ना अब इसका डिक्लेरेशन देखें कि ये, ये लाइन कैसे कर पाएंगे। तो अपन एक देखें वेरिएबल का डिक्लेरेशन कि डेटा पार्ट जब तक नहीं बनाओगे कंप्यूटर आगे प्रोसेस नहीं कर पाएगा। तो वेरिएबल डिक्लेयर, डिक्लेयर हो जाना चाहिए यूज करने से पहले। तो वे-, वेरिएबल डिक्लेरेशन जो होगा इंटीजर में तो एन ले लो, है ना। इंटीजर में एन ले लेंगे, एक आई ले लेंगे इंटीजर के अंदर, और एक अपन एस ले लेंगे, और फ्लैग भी अपन इंटीजर में ले लेंगे, है ना, फ्लैग भी इंटीजर में ले लेंगे अपन। पूरा डेटा इंटीजर में लेके चलेंगे अपन। स्क्वायर रूट भी होगा, उसका इंटीजर पार्ट ही लेना अपन को, तो अपन इंटीजर में ही ले लेंगे पूरा डेटा को। तो ये अपना है ना एक इंपॉर्टेंट लाइन हो जाएगी डेटा डिफाइन करने की, पूरा डेटा का डिक्लेरेशन हो जाएगा। तो ये वेरिएबल्स डिक्लेरेशन कहेंगे इसको। तो अपने पास चार वेरिएबल्स होंगे, नंबर को स्टोर करेगा टू से काउंटिंग जनरेट करते हुए टू टू एस तक, स्क्वायर रूट होगा, फिर ये फ्लैग डिसाइड करेगा डिवाइड हुआ या नहीं हुआ। तो stored only two value, stored only two value, either zero और वन, या तो जीरो रखेगा या वन रखेगा, है ना, या तो जीरो इसमें स्टोर करेंगे या वन स्टोर करेंगे अपन। फिर जब चेक करेंगे कि डिवाइड डिवीजन हुआ या नहीं हुआ, तो फ्लैग के बेस पे करेंगे अपन। अब इसका अपन एक कंप्लीट पूरा कोड देखते हैं, है ना। इस ये अपना सोर्स कोड हो गया, write a C program to read any positive integer number, check whether it is prime और नॉट प्राइम, है ना। तो अपन ये तो अपना प्रोग्राम का टाइटल बनेगा, ये वेरिएबल का डिक्लेरेशन पार्ट बनेगा, फिर अपन काम करेंगे तो इनपुट का पार्ट होगा, प्रोसेस में पूरा लॉजिक आएगा, और फिर अपन है ना इसका डिस्प्ले का पार्ट लिखेंगे रिजल्ट्स, और फिर इसको है ना कंप्यूटर में रन करके सी का कंपाइलर को ओपन करेंगे, फिर टाइप करके प्रोग्राम को, फिर उसको सेव करेंगे और देन फिर कंपाइलेशन करेंगे। अब इसका कंप्लीट सोर्स कोड देखो, एक्सपेरिमेंट नंबर सिक्स है अपना ये। सोर्स कोड में है ना कैसे लिखे, तो कुछ अपन इससे पहले है ना पांच एक्सपेरिमेंट पढ़ चुके, ट्यूटोरियल उनके अपन देख चुके। अब अपन को इसका कोड लिखना है, तो अपन ने बेसिक कंसेप्ट समझ लिया Prime Number का। Composite Number अगर प्राइम नहीं होगा तो कंपोजिट बोलेंगे, कंपोजिट नहीं है तो प्राइम बोलेंगे। तो अपन प्रोग्राम कैसे लिखे, तो अपना मेन जो अब है, अब जो है सोर्स कोड लिखेंगे। अब सोर्स कोड लिखने के लिए अपन को है ना C लैंग्वेज के अंदर ही लिखना है। अपने प्रैक्टिकल में C language ही प्रैक्टिकल C लैंग्वेज है, तो अपन को C लैंग्वेज में कोड लिखना आना चाहिए। तो सबसे पहले तो आप है ना फिक्स है ये लाइन, पहले भी मैं कई बार बता चुका। तो प्रोग्राम, प्रोग्राम का हेडिंग लिख देंगे यहाँ पे, program check, checking prime number, prime oblique composite number, short में लिख दिया, आप चाहो थोड़ा वो डिस्क्राइब कर सकते हो। फिर जैसे ही आपका ये कंप्लीट हो जाए टाइटल, तो अपन को है ना ये लिखना ज़रूरी है, शुरू में तो स्लैश स्टार और स्टार स्लैश क्लोजिंग पे, तो बिगिनिंग पे तो ये लग, लगेगा और क्लोजिंग पे स्टार स्लैश लगेगा। अब कई स्टूडेंट क्या होता है ऐसा लिख देते हैं, तो ऐसा लिखोगे तो ये गलत कहलाएगा, ऐसे नहीं होना चाहिए। तो स्लैश ही होगा, ओब्लिक है ना। यहाँ पे स्लैश स्टार में स्पेस नहीं दोगे, स्टार स्लैश क्लोजिंग में स्पेस नहीं दोगे, तो ये आपका है ना डॉक्यूमेंटेशन या कमेंट सेक्शन कहलाएगा। फिर अपन के नेक्स्ट लाइन क्या लिखे, ये अपन पढ़ चुके, लाइब्रेरी की कनेक्टिविटी होगी। तो कनेक्टिविटी कैसे करते हैं, हैश इंक्लूड से। इंक्लूड क्या है, ये प्री प्रोसेसर है, ये आपका एक प्री प्रोसेसर है। ये हैश इंक्लूड एक स्टेटमेंट है सी का, कंपाइलर को इंस्ट्रक्ट करेगा, लाइब्रेरी फाइल से कनेक्टिविटी देगा। तो हैश इंक्लूड फिक्स है, स्पेस अलाउ नहीं करेगा हैश और इंक्लूड में। और एंगल ब्रेक, एंगुलर ब्रैकेट ये लाइब्रेरी फाइल को यूज करेंगे। तो S T D I O dot H, एक तो ये अपनी लाइब्रेरी फाइल यूज होगी, और दूसरी लाइब्रेरी अपन यूज करेंगे हैश इंक्लूड कौन C O N I O dot H, small letter में लिखोगे। और तीसरी अपन एक यूज करेंगे include maths dot H, maths, maths dot, maths dot H. तो अपनी तीन लाइब्रेरी फाइल होगी। तो ये तीन लाइब्रेरी, तुम कहोगे मैथ्स डॉट एच क्यों यूज किया, तो इसका एक रीज़न है, इस एस क्यू आर टी अपन है ना एक फंक्शन यूज करेंगे स्क्वायर रूट। कंप्यूटर क्या करेगा, इसको नहीं समझने वाला कि इसको है ना कै-, कैसे समझाओगे कंप्यूटर को, तो इसको अपन है ना ऐसे यूज करेंगे, ये स्क्वायर रूट है, तो स्क्वायर रूट का एस क्यू आर टी एक फंक्शन हो गया और ये एन हो जाएगा यहाँ पे, स्क्वायर रूट ऑफ एन। तो ये क्या कहलाएगा, ये फंक्शंस कहलाएगा। तो इस फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए अपन को है ना मैथ्स डॉट एच ये लाइब्रेरी चाहिए। तो ये आपका है ना एक अलग पोर्शन हो गया पूरा, ये लिंकिंग सेक्शन का नाम दिया हुआ है इसका। और फिर अपन आगे क्या लिखे, ये एसेंशियल है, हर प्रोग्राम में दो लाइन तो कॉमन होती है। अगर ये S Q R T functions नहीं आता तो अपन मैथ्स डॉट एच को हटा देते। तो ये लाइब्रेरी से कनेक्टिविटी का पोर्शन हो गया, लिंकिंग सेक्शन। फिर अपन आगे क्या लिखे, वॉइड। वॉइड क्या है, एक कीवर्ड है, वॉइड को अपन कीवर्ड कहेंगे, है ना। वॉइड आपका एक कीवर्ड हो गया, ये, ये कीवर्ड है। अब अपन वॉइड से क्या शुरू करें, मेन। मेन को भी छोटे अक्षर में लिखोगे तो मेन क्या है, एक फंक्शंस है।
फंक्शंस के साथ में ये छोटे ब्रैकेट चलते हैं। फिर अपन क्या लिखें, बिगिन करेंगे। अब आगे क्या होना चाहिए, अब मेन का, मेन के है ना दो पोर्शन होते हैं, अपन पहले पढ़ चुके हैं। तो मेन में है ना एक तो वेरिएबल का डिक्लेरेशन पार्ट और एक होता है आपका एग्जीक्यूशन पार्ट। अब डिक्लेरेशन पार्ट में अपन डेटा पार्ट लेके चलेंगे पूरा, तो इंटीजर टाइप का डेटा मैं डील करूँगा यहाँ पे। तो इंटीजर में मेरा एन होगा, आई होगा, है ना, एस होगा, और एक मैं है ना फ्लैग लेके चलता हूँ, फ्लैग होगा मेरे। एन में वैल्यू स्टोर करेंगे, किस नंबर को चेक करना चाह रहे हो। आई से आपकी टू से काउंटिंग जनरेट करता हुआ एस तक लेके चलेगा। एस क्या करेगा, स्क्वायर रूट की वैल्यू को होल्ड करेगा। फ्लैग क्या करेगा, जीरो और वन। सबसे पहले क्या लिखे, अब ये अपना डिक्लेरेशन पार्ट हो गया। फिर अपन यहाँ क्या लिखे, clear screen, C L R S C R. फिर ये आपका ये फंक्शंस हो गया, फंक्शंस में ब्रैकेट, छोटे ब्रैकेट लगते हैं, ये फंक्शंस हो गया। फिर मैं क्या लिखूँ कि एक नंबर अपन को लेना है। जैसे मैं तुमसे कहूँ ना कि Prime Number चेक करो, अब तुम कहोगे कि नंबर बताओ, तो तुमको एक नंबर देना ही पड़ेगा। नंबर तुम्हारे माइंड में जाएगा, फिर उसके बाद रिजल्ट आएगा। तो अपन को एक नंबर कैसे ले, तो तुमने कहा ना कि मेरे को एक, एक, एक वैल्यू दे दो, तो कंप्यूटर कैसे देगा वैल्यू, प्रिंट ऑफ से। तो एक मैसेज बना दिया प्रिंट ऑफ। अब प्रिंट ऑफ में क्या लिखूँ, enter which number to be test, enter which number to be check. ये कौन से नंबर को चेक करना चाह रहे हैं अपन, तो इसी लाइन में ले लेते हैं अपन वैल्यू को। तो यहाँ कोटेशन बंद कर दिया और यहाँ पे सेमी कोलन लगा दिया, एक स्टेटमेंट खत्म हो गया। तो ये मैसेज आएगा। फिर इस मैसेज के जस्ट बाद अपन है ना स्कैन करेंगे, S C A N F, scanf functions हो गया, प्रिंट ऑफ एक फंक्शंस हो गया। तो ये फंक्शंस है ना लाइब्रेरी फंक्शंस है। अब किस डेटा को पढ़ूंगा मैं, एन को पढ़ूंगा। तो एन किस तरह का डेटा है, इंटीजर है। तो इंटीजर डेटा के लिए कौन सा मैं फॉर्मेट करेक्टर अप्लाई करूँगा, परसेंट डी। अब फिर मैं एन मेमोरी एड्रेस पे रीड करूँगा वैल्यू को, तो यहाँ पे कोमा लगाऊंगा, यहाँ पे एंड का चिन्ह लगाऊंगा, यहाँ पे एन लगाऊंगा। तो ये है ना स्कैनफ है, इस एड्रेस पर वैल्यू स्पेसिफाई एक एड्रेस हो गया एन का। तो इस पर है ना कीबोर्ड से जो भी डेटा डालूंगा इस एड्रेस पर ऑटोमेटिकली चला जाएगा। तो ये एड्रेस कहाँ डिफाइन होता है, मेमोरी के अंदर। जितने भी वेरिएबल का डिक्लेरेशन होता है मेमोरी के अंदर जगह ऑक्यूपाई हो जाती है। फिर अपन है ना नंबर आ चुका, अब आगे क्या करें, तो आगे करेंगे अपन स्क्वायर रूट कैलकुलेट कर लो, एस इक्वल। अब कैसे करूँ, एस क्यू आर टी, ये फंक्शंस यूज कर लिया, और किसका S Q R T, N का, तो ये स्क्वायर रूट हो गया है ना, एस ये एस हो गया आपका, एस इक्वल। तो ये स्क्वायर रूट कैलकुलेट हो जाएगा। जैसे फोर्टी थ्री लेके चलूँगा तो एस में सिक्स आ जाएगा। अब अपना क्या करें, Prime Number का लॉजिक लगा दूँ। अब Prime Number का लॉजिक मैं कैसे लगाऊँ, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा कि फाउंड या फ्लैग इक्वल ज़ीरो। ये इंडिकेट करेगा कि नंबर है ना, अपन ये मान के चले कि Prime है। अगर किसी भी नंबर से डिवाइड होगा तो डिवाइड होते ही अपन इस फ्लैग को वन कर देंगे। फिर इससे अपन को पता रहेगा कि फ्लैग में अगर वन हो गया तो नंबर डिवाइड हो चुका, और अगर मान लो पूरा प्रोसेस चल गया और डिवाइड नहीं हुआ तो ये स्थिर वैल्यू फ्लैग में जीरो ही पड़ी रहेगी। अब अपन को डिवाइड करने की जो थ्योरी अप्लाई करनी है वो टू से स्टार्ट करते हुए स्क्वायर रूट तक नंबर यूज करना मेरे को। जैसे हंड्रेड लेके चलूँगा मैं, टू से स्टार्ट करते हुए हंड्रेड तक है ना, हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वायर रूट तक, तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना आएगा टेन। तो टू से लेके टेन तक के एक सीरीज बने मेरे पास। अब सीरीज कैसे बनाऊंगा मैं, लूप चलाऊंगा, तो मैं फॉर लूप चलाऊंगा। तो अब सीरीज कैसे, कहाँ से स्टार्ट करूँ मैं, टू से, कब तक लेके चलूँ, I less than equal S तक। आगे कैसे बढ़ूंगा मैं, I plus plus, plus plus क्या है, एक ऑपरेटर है, क्या करता है, इंक्रीमेंट का काम करेगा। अब अपन आगे कैसे लिखें इसको, तो इसका बिगिन आएगा, फॉर लूप हो गया ये। अब आई का मान टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, ऐसे एस तक। अब तुम कहोगे आई से आई का मैं क्या करूं, अब डिवाइड कर दो। अब डिवाइड कैसे करूं, तो इफ़ कंडीशन में आ जाओ। इफ़ यहाँ पे है ना, किसको डिवाइड करूँगा, एन को। किससे डिवाइड करूँगा मैं, आई से। तो डिवाइड करने के लिए कौन सा है अपना रिमाइंडर चेक करेंगे, तो ये है ना एक परसेंटेज, एक आपका ये ऑपरेटर्स आ गया। परसेंटेज क्या करेगा, रिमाइंडर वैल्यू कैलकुलेट करेगा, है ना। परसेंटेज क्या करेगा, रिमाइंडर वैल्यू कैलकुलेट करेगा। परसेंटेज रिमाइंडर वैल्यू कैलकुलेट करेगा। अब किससे, आई से डिवाइड करूंगा, तो ये क्या कहेगा आपसे, एन को डिवाइड कर दो आई से और गेट रिमाइंडर, रिमाइंडर को अलग कर दो। अब रिमाइंडर, इससे रिमाइंडर वैल्यू आएगी, आई को डिवाइड करेगा और रिमाइंडर वैल्यू आपको प्राप्त होगी। अब रिमाइंडर वैल्यू को मैं चेक करूंगा, अब किससे चेक करूंगा, जीरो से। अब ये क्या कहेगा कि रिमाइंडर वैल्यू जीरो आ गई क्या, तो जीरो आ गई तो इसका ये मतलब हुआ डिवाइड हो गया, और डिवाइड हो गया तो क्या बोल दोगे, Prime Number नहीं होगा, सीधी सी थ्योरी होगी। अब नहीं हो गया तो अपन क्या लेके चले, फ्लैग में वन लेके चलूँगा मैं, तो ये डिवाइड होने की कंडीशन है। चेक करेगा, ये डिवाइड करेगा, रिमाइंडर निकालेगा, जीरो से चेक करेगा, अगर ये मैचिंग हो गई तो हंड्रेड परसेंट डिवाइड हो गया। अब डिवाइड हो गया तो फिर क्या करें कि अपन यहाँ पे कहेंगे कि फ्लैग में कि ये वन डाल दे। वन क्या होता है कि जीरो को वन चेंज कर दिया इसने, तो वन डिवीजन होने की कंडीशन है और जीरो डिवीजन नहीं होने की कंडीशन है। और ब्रेक करके, ब्रेक का मतलब होता है बाहर आ जाओ, बिल्कुल तुम्हारा आंसर निकल चुका। तो ब्रेक क्या करेगा, लूप से बाहर कर देगा कंट्रोल को, और अपन बिल्कुल बाहर आ गए। और अगर इसका, इसका एक क्लोजिंग आ जाएगा, तो ये तो क्लोजिंग है ना, इसका हो गया इसका, और ये क्लोजिंग बिगिन हो गया, और ये क्लोजिंग इसका हो गया।
अब तुम कहोगे बाहर आके मैं क्या करूं, ये एक प्रोसेस चला दिया मैंने डिवीजन का, है ना। अब डिवीजन ये आई अपने आप है ना ऑटोमेटिकली 2 3 4 5 6 इस तक लेता रहेगा, डिवाइड करता रहेगा। अगर डिवाइड हो गया किसी भी नंबर से तो ये फ्लैग में 1 करके बाहर आ जाएगा। बाहर आते ही फिर आप है ना अपना आंसर बता दो। अब आंसर कैसे बताओगे तो वो देखो, अब पहचान कैसे होगी डिवीजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो इसकी है ना आइडेंटिफाई जो होगी तो वो देखें अपन, है ना। इधर लिख, लिख रहा हूँ मैं, इसी प्रोग्राम को रेगुलर सीक्वेंस है, तो अपन यहाँ लिखेंगे अगर फ्लैग में जीरो वैल्यू ही रहती है तो अपन यहाँ क्या बोल देंगे, प्रिंटफ कि नंबर इज, है ना, नंबर इज Prime, क्योंकि डिवीजन नहीं होगा। और ये लाइन को चेंज करने का वो हो गया कि ये मैसेज लिख के कर्सर नीचे की लाइन में शिफ्ट हो जाएगा, या ब्रैकेट को बंद कर दूंगा। और अगर ऐसा नहीं है तो अब कंप्यूटर नहीं को कैसे समझेगा, अदरवाइज को एल्स से, E L S E, else क्या है, एक कीवर्ड है। तो अगर ऐसा नहीं है तो फिर कंप्यूटर कह देगा प्रिंटफ, मैसेज आ जाएगा अपने आप, जैसे अपन मुँह से बोलते हैं, तो ये कह देगा कि not a prime number, number is prime, है ना, यहाँ पे कह देगा not a prime number, composite number, not a prime number, bracket में लिखना चाहो composite number, it is composite number, it is composite number. फिर यहाँ पे लाइन बदल देंगे, कोटेशन लगा देंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, सेमीकोलन लगा देंगे, तो अपना ये पूरा आंसर पॉइंट हो गया। फिर अपन प्रोग्राम को ना रिजल्ट की स्क्रीन को पॉज करना, पॉज करते हुए रखना चाहेंगे तो गेट सी एच अपना एक फंक्शन हो गया। फिर एक फाइनल जो अपना बिगिन चल रहा था मेन का, तो वो उसका क्लोज कर दूंगा मैं। तो आपका ये कंप्लीट एक प्रोग्राम हो गया। तो ये प्रोग्राम आपको आना चाहिए कि Prime Number की टेस्टिंग कैसे करें। तो टेस्टिंग करने के लिए एक प्रोग्राम की है ना डिफरेंट डिफरेंट ये पार्ट्स है, ये कंप्लीट आ जानी चाहिए। तो पहला पार्ट तो आपका कमेंट सेक्शन का हो गया, है ना, पहला पार्ट तो आपके कमेंट सेक्शन का हो गया, और ये आपका लिंकिंग सेक्शन का हो गया। ये लिंकिंग सेक्शन, लिंकिंग सेक्शन में लाइब्रेरी फाइल से कनेक्टिविटी होती है। और ये जो पार्ट हो गया ये मेन फंक्शंस का पार्ट हो गया, ये आपका मेन फंक्शंस हो गया, मेन फंक्शंस एसेंशियल है, कंपलसरी है, स्टार्टअप है। हर प्रोग्राम है ना, each program start with main और क्लोज विद मेन। ये मेन का बिगिन हो गया, मेन का क्लोज हो गया। और ये आपका जो ये जो लाइन है ये वेरिएबल डिक्लेरेशन पार्ट हो गया। ये लाइन जो कहलाएगी वेरिएबल डिक्लेरेशन पार्ट।
कि डेटा को यूज करने से पहले वो प्रॉपर डिक्लेयर हो जाना चाहिए। तो डिक्लेयर करने के लिए डेटा टाइप की हेल्प लूँगा मैं। तो variable declaration part, declaration part, और ये जो पार्ट हो गया यहाँ से लेके एंड तक का, ये आपका एग्जीक्यूशंस पार्ट कहलाएगा। एग्जीक्यूशंस पार्ट, एग्जीक्यूशन में पूरा प्रोसेस आ जाता है, एग्जीक्यूशन पार्ट। तो ये आपका ये लूप कहलाएगा। ये जो की है ना, ये इंटीजर है, ये फोर है, ये कीवर्ड है, और ये फ्लैग एन आई एस ये वेरिएबल्स है। और ये जितने भी ये मैं यूज कर रहा हूँ, प्रिंट ऑफ, स्कैन ऑफ है ना, clear screen, get C H और ये मेन, ये आपके फंक्शंस है। तो और ये पूरा आपका लॉजिक हो गया, ये इनपुट का पार्ट हो गया। मैसेज आएगा स्क्रीन पे, स्कैन करेगा, फिर है ना स्क्वायर रूट निकालेगा, फ्लैग को जीरो मान के चलेंगे, नोट डिवाइड वाला कंसेप्ट कर दो, और फिर ये टू से स्क्वायर रूट तक वैल्यू जनरेट करेगा, फिर इस प्रोसेस में आएगा। तो ये अगर एन परसेंटेज आई, परसेंटेज क्या होता है कि मॉडुलस ऑपरेटर है, ये डिवाइड करेगा, रिमाइंडर वैल्यू निकालेगा, और ये इक्वल है ना, इक्वलिटी को चेक करेगा, ये मैच हो रहा है क्या। अगर डिवाइड करने पर जीरो आ गया तो हंड्रेड परसेंट डिवीजन होते हैं, अपन बोल देंगे Prime Number नहीं होगा। तो नहीं होने को अपन ने जीरो को वन को वन से चेंज कर दिया, और ब्रेक का मतलब इस लूप से बाहर आ गया। फिर बाहर आके चेक करेगा फ्लैग में क्या इंडिकेशन आया, जीरो आया तो Prime Number बोल देंगे, अगर नहीं आता है तो नहीं को कंप्यूटर कैसे समझेगा, एल्स से। तो एल्स से अपन कह देंगे not a prime number, it is composite number. और फाइनल अपन जब क्लोज करेंगे गेट सी एच और फिर एंड लगा देंगे, तो आपका ये कंप्लीट प्रोग्राम हो गया। फिर इस प्रोग्राम को जब अपन देखेंगे आउटपुट, तो आउटपुट के लिए इसको टाइप करेंगे। कंपाइलर पहले तो C प्रोग्राम खोलो, प्रोग्राम खोलेंगे, एडिटर खुलेगा, नई फाइल बना के उसमें टाइप कर दो। टाइप करने में आपका पूरा रूल रेगुलेशन यही फॉलो करोगे। ये सिंटेक्स जो सेमी कोलन लग रहा है, ब्रैकेट लगा रखा है, स्मॉल लेटर में पूरी कोडिंग करेंगे। अगर आप थोड़े से यहाँ पे भी सेमी कोलन लगा दोगे तो एरर पे एरर आएगी। पी को कैपिटल कर दोगे, मान लो ये कैपिटल कर दिया तो एरर आएगी, एल्स को कैपिटल कर दिया एरर आएगी। तो स्मॉल लेटर में ही अपन है ना रिकमेंड करेंगे, प्रोग्राम को लिखेंगे, फिर रन करेंगे। रन करने के बाद में इसके आउटपुट की रीडिंग आएगी। तो आउटपुट है ना अलग स्क्रीन आती है, आउटपुट इसका क्या आएगा, तो आउटपुट को अपन देखें तो आउटपुट है ना कैसे पता चलेगा क्या आउटपुट आएगा। अब सपोज अपन ने यहाँ पे इसको रन करवाया तो ये यहाँ से चलेगा क्लियर स्क्रीन, तो ये पूरी स्क्रीन क्लियर हो जाएगी, है ना, कर्सर आपका यहाँ जाएगा। फिर प्रिंटफ का क्या मतलब होता है, ये स्क्रीन पे दिखाएगा मैसेज को। अब क्या मैसेज दिखाएगा, तो ये लिखेगा एंटर, है ना, तो ये क्या क्या लिखेगा, which number, which number to be check, ये ऐसे कैसे लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पे कोलोन आ जाएगा ऐसे कैसे, है ना। कर्सर आपका इसी में यहाँ पे ब्लिंक करता रहेगा। अब आपने मान लो सिक्स दे दिया और एंटर दे दिया, तो इसका फिर ये आगे चलेगा, सिक्स को लेके इस लॉजिक में आएगा, इस लॉजिक में आएगा, तो ये सिक्स का जो स्क्वायर रूट होगा, तो सिक्स का स्क्वायर रूट ये मान के चलो आप टू आएगा, है ना, सिक्स का स्क्वायर रूट टू आएगा इंटीजर में। तो ये क्या करेगा, टू से शुरू करेगा और यहाँ पे टू तक चलेगा, तो सिक्स में टू से डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड होते फ्लैग में ये वन कर देगा, ब्रेक करके बाहर आ जाएगा, बाहर आके है ना वन हो गया फ्लैग, तो ये कहेगा कि not a prime number, not a prime number, जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ ना ऐसे कैसे ये नज़र आएगा title, it is composite number, it is composite number, composite number, और यहाँ पे ये रुका रहेगा। फिर मान लो कि अपन ने सेकंड रीडिंग देखना चाहें, ये पहली रीडिंग होगी सपोज, फिर अगेन इसको रन करें सेकंड रीडिंग। अब सेकंड रीडिंग में मान लो कि enter which number to be check, second reading, enter which number to be check. अब तुमने मान लो यहाँ पे फोर्टी थ्री डाल दिया, फोर्टी थ्री, अब फोर्टी थ्री को कह देगा ये वाला मैसेज आ जाए, आ जाएगा नंबर इज Prime, है ना, नंबर इज Prime. तो अपना ये कंप्लीट एक प्रोग्राम हो जाता है। तो इस प्रोग्राम को फिर आप अगर प्रैक्टिकली चेक करें कि ये जो रिजल्ट्स मैंने लिखा है ये प्रॉपर आ रहा है नहीं आ रहा, तो फिर ये आपको ना इसको कंपाइलर को ओपन करो, कंपाइलर ओपन करेंगे तो एडिटर ओपन होगा, एडिटर के अंदर ये पूरा टाइप करो, टाइप करने के बाद में इसको सेव करो, सेव करने के बाद में इसको कंपाइलेशन करो, कंपाइलेशन के बाद में इसको ना रन करो। रन करने में फिर ये आउटपुट की स्क्रीन अलग आएगी, वहाँ पे ये डेटा एक्सेप्ट करेगा, तुमसे रीडिंग दोगे, रीडिंग देंगे, एंटर करेंगे, फिर ये रिजल्ट आएगा। फिर दोबारा कंट्रोल एफ नाइन करेंगे तो फिर ये रीडिंग मांगेगा अगेन, फिर फोर्टी थ्री आएगा, फिर आपका ये रिजल्ट आएगा। तो आपको प्रोसेस आना चाहिए। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पे क्लिक करें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज की क्लास को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you.